सब को नमस्कार, आज मैं बहुत खुश हूँ, पंजाब के लोगों के लिए खुश हूँ, देश के लोगों के लिए खुश हूँ, पंजाब के मुख्य मंतरी भगवंत मान जी ने आज बहुत शांदार एलान किया इस देश के गरीबों के लिए, पंजाब के गरीबों के लि भवंतमान जी ने अलान किया है कि पंजाब में गरीबों का राशन उनके घर-घर तक पहुंचाया जाएगा, डोर स्टेप डिलिवरी ओफ राशन, घर-घर राशन योजना, अभी आजादी के 75 साल बाद भी एक गरीब आदमी को अपना गेहूं चावल महीने का जो राशन हो जाता है, छुट्टी लेनी बढ़ती है, धेरो तकलीफे उठानी बढ़ती है, आज जमाना ये आगया कि एक फोन करो और फोन के उपर ओडर करो और पीजा आपके घर आजाता है, सारा समान आपके घर आजाता है, लेकिन राशन लेने के लिए गरीब आदमी को लंबी- करके आपके घर का जितना भी मनता है, वो आपके घर में सरकार हर महीने आपके घर में देखिया आईगे, पंजाब के गरीबों को इससे बहुत फाइदा होगा, तो मैं पंजाब के लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, मैं समझता हूँ ये जल्दी लागू ये बहुत संघर्ष कर रहा हैं, सब कुछ हो चुका था, हमने सारा काम कर लिया था, केंद्र की भाजबा सरकार ने इसको रोक दिया, इसे करने ही नहीं दिया, ये सही नहीं है, लेकिन अंग्रेजी में एक कहावत है, लाजब है, यू केनग्स टोफ आइडिया का समय आ चुक है, उसको कोई नहीं रोख सकतेए, फिर उसके पीछे कुदरत लग जाती है, अब इसका आयडिया आ चुक है, इसका समय आ चुका है, तो ये तो लागू होगा, डिली में नहीं लागू करने दिया, कोई बात नहीं, पंजाब में लागू करेंगे, पंजाब में लागू होगा, सारा देश देखेगा, सारे देश के लोग इसकी मांग करेंगे, पूरे देश में लागू होगा, जैसे आज मोहला क्लिनिक दिल्ली में बने पूरे देश में बन रहे हैं, दिल्ली के अंदर जो जो चीजे पूरे देश में लगव होती जा रही है पिछले कुछ वर्षों में आप लोगों ने सब ने देखा कि किस तरह से दिल्ली के लोगों के कामों को रोका गया किस तरह से हम महला क्लिनिक बनाना चाहते थे महला क्लिनिक को दो साल तक रोक लिया लेकिन फिर बनाए है हम लोगोंने CCTV कैमरे पूरे दिल्ली में लगाना चाहते थे उनको तीन साल तक फाइल रोक दी केंदर ने स्कूल बनाना चाहते हैं उनको रोका जाता है कदम पे रोका गया, लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, लोग विकास करना चाहते हैं, लोग प्रगती करना चाहते हैं, उन्हें रोका जाता है, इस देश के लोग बहुत अच्छे हैं, इस देश के लोग बहुत इंटेलिजेंट है, इस देश के लोग उमें बहुत टेलेंट ह इस देश के लोग तरक्की करना चाहते हैं, लेकिन उनके उर 75 साल से रोका जा रहा है, लेकिन अब लोग रुकने वाले नहीं हैं, अब लोग उने ठान लिए, अब लोग खड़े हो गए हैं, दो राज्यों के अंदर लोगों ने कटर इमानदार सरकार बना दिये, अब ये द देश तरक्की करेगा, अब ये देश आगे बढ़ेगा, मैं उन सब लोगों को कहना चाहता हूं, उन सभी ताकतों को कहना चाहता हूं, जो इस देश को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, कि आप जो मर्जी कर लिजिए, अब ये देश रुकने वाला नहीं है, नमस्क्राइब